Hello and welcome guys to my YouTube channel Officers Academy. तो आज मैं एक काफ़ी अच्छा वीडियो लेके आया हूँ आप लोगों के पास। जैसा कि आप लोगों को पता होगा, अभी कुछ दिनों पहले SSC CHSL ने अपना टायर वन का रिज़ल्ट दे दे दिया है, राइट। तो बहुत सारे ऐसे बच्चे होंगे जो टायर वन क्वालिफाई किए होंगे, तो अब जो है उन्हें टायर टू का एग्ज़ाम देना है, राइट। तो टायर टू में कैसे कैसे टॉपिक आते हैं, कौन-कौन से टॉपिक काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाले हैं, वो मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। साथ ही ये भी बताने वाला हूँ जो मेरा एक्सपीरियंस था, आ, मैंने सी एच एस एल 2018 भी दिया है, सी जी एल 2018 2019 भी दिया है, तो मैंने सभी में डिस्क्रिप्टिव पेपर दिए हैं। तो मैं अपना मार्क्स भी बताने वाला हूँ और मेरी प्रिपरेशन कैसी थी, मैंने क्या-क्या पढ़ा था, किस तरह से, वो भी मैं बताने वाला हूँ। तो सबसे पहले विदाउट वेस्टिंग टाइम हम लोग अभी टॉपिक डिस्कस कर लेते हैं। लाइक आप लोग यहाँ पे देख रहे होंगे करंट इश्यूज़ जो है, उसमें से मैंने पहला टॉपिक जो रखा है new education policy, that is N E P. N E P सबसे इम्पोर्टेंट इसलिए है क्योंकि हम लोग जानते हैं कि 2021 या 2022 तक जो है ये न्यू एजुकेशन पॉलिसी जो है वो लागू होने वाला है, हम लोग को भी पता है। इसलिए मैंने ये टॉपिक जो है सबसे ऊपर रखा है और ये मोस्ट एक्सपेक्टेड टॉपिक है। दूसरा है unemployment due to corona pandemic. हम लोग सब जानते हैं कोरोना के कारण कितने लोगों की जॉब गई, किन किन हालातों से लोग जूझे, अपना अपना घर परिवार को देखे चलाए। तो ये काफ़ी इम्पोर्टेंट टॉपिक बन जाता है अभी के लिए, इसलिए मैंने दूसरा नंबर पे इसे रखा है। तीसरा कोविड नाइन्टीन, किस तरह से ये स्प्रेड किया all over the world. And चौथा है माइग्रेशन ऑफ लेबर। ये जो टॉपिक है ये भी कोविड से ही रिलेटेड है। जैसे ही कोविड इंडिया में दस्तक दिया, उसी तरह से लेबर जो है माइग्रेट करने लगे एक जगह से दूसरे जगह, उन्हें क्या-क्या परेशानी हुई, कई लोग अपनी जान भी गंवाए, कई लोग अपने घर तक भी नहीं पहुंच पाए। तो ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक बन जाता है। नेक्स्ट है फार्म बिल, उसी तरह से फॉरेन रिलेशन, उसके बाद health infrastructure of India and GST को मैंने रखा है। जीएसटी काफ़ी पहले ही लागू हो चुका था इंडिया में, बट अभी भी ये काफ़ी कंट्रोवर्शियल टॉपिक है, that's why I put it in this list. Next है वैक्सीनेशन। वैक्सीनेशन मैंने इसलिए रखा है कि अभी हम लोग को जस्ट पता है, न्यूज़ में आया था कि 100 करोड़ जो पीपल ऑफ इंडिया है वो वैक्सीनेटेड हो गए हैं डबल डोज। सो ये काफ़ी बड़ा न्यूज़ है और किस तरह से वैक्सीनेशन का दौर शुरू हुआ था, स्टार्ट हुआ था, किस तरह से यहाँ तक हम लोग पहुँचे हैं, क्या-क्या परेशानियाँ हुई सरकार को, तो इसलिए ये टॉपिक काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है। और एक नेक्स्ट है स्कीम जो कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के द्वारा 2021 में लागू किया गया था, startup India seed fund scheme. ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक बन जाता है क्योंकि 2021 में मात्र एक ऐसा स्कीम है जो कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने स्टार्ट किया है। उसके बाद हमारा कुछ इंटरनल सिक्योरिटी है, Cyber security, J and K issue, terrorism, Naxalism, social media. तो आप इन टॉपिक्स को आप लोग पढ़ सकते हो, काफ़ी अच्छे टॉपिक है और पूछने के काफ़ी चांसेस हैं। नेक्स्ट हम लोग मूव करते हैं। नेक्स्ट है जनरल टॉपिक्स। मैंने कुछ जनरल टॉपिक्स लिए हैं जिसपे अक्सर ये सब मोस्ट, मोस्ट एक्सपेक्टेड ही रहते हैं, क्योंकि ये सारी चीज़ें जो हैं डेली न्यूज़ में आपको दिखने को मिलेगा, इसलिए मैंने इसे जनरल टॉपिक्स में रखा है। लाइक सुसाइड, हम लोग देखते हैं कि अखबार में हमेशा सुसाइड का खबर आते रहता है, लोग कुछ ना कुछ करते रहते हैं। नेक्स्ट है करप्शन, फिर सेकुलरिज्म, नेक्स्ट है कम्युनल हार्मोनी, फिर कास्ट सिस्टम। तो ये सब टॉपिक काफ़ी इंपॉर्टेंट है, आप इसको कवर कर सकते हो। फिर नेक्स्ट है इन्वायरमेंट। इन्वायरमेंट में पॉल्यूशन हमारा, deforestation, global warming, plastic ban. तो आप इन चारों टॉपिक को कवर करोगे तो आपका अच्छा खासा जो है प्रिपरेशन हो जाएगा। अब मैं बताता हूँ कि जैसा कि हम लोग जानते हैं कि कभी-कभी इसमें जो एक्सपेक्ट लोग करते हैं उनसे भी बाहर कुछ ना कुछ क्या होता है, आ जाता है। एक्सपेक्टेड जो रहता है उनसे भी क्या होता है, कुछ अलग चीज़ें आ जाती है। फिर क्या करेंगे, तो उसमें कुछ नहीं करना है। अगर आप इतने टॉपिक को कवर करोगे ना तो आपके पास इतना नॉलेज इकट्ठा हो जाएगा, इतने पॉइंट्स आपके पास इकट्ठा हो जाएंगे जिससे आपको दिक्कत नहीं होगा कि आप लिखोगे क्या, क्या लिखूं क्या ना लिखूं। मैंने जो CHSL 2018 दिया था तो उसमें मैंने कुछ भी नहीं पढ़ के गया था, मतलब कुछ भी नहीं पढ़ा था, ऐसे गया जाके एग्ज़ाम दे दिया, मुझे 63 मार्क्स आ गए। लक बेस्ड नहीं है। उसमें क्या था कि मेरा हैंड राइटिंग काफ़ी ठीक था और लिखने की एक शैली होती है वो काफ़ी अच्छी थी मेरी। मेरे पास जो टॉपिक आए थे मैंने उस पर एक कोट सोच लिया उसी टाइम, तो जो मैंने कोट सोचा वो कोट भी काफ़ी अच्छा बन गया, तो जिसके कारण मेरा एसे काफ़ी अच्छा हो गया। लेटर तो, लेटर तो सभी लिख ही लेते हैं, लेटर का फॉर्मेट आप ध्यान में रख लेना। तो ये है, अगर आप इन टॉपिक्स को कवर करके जाते हो तो आपके लिए काफ़ी बेनिफिट होगा। सोच रहे हो आपके कितने टॉपिक है, 5 इधर हो गए, 3 3 6 3 9 1 10, मतलब 10 ऊपर नीचे 5, लाइक 15 टॉपिक आपके पास है इधर। और अगर हम लोग सेकंड स्लाइड में देखें तो 5 4 9 टॉपिक इधर है आपके पास, राइट। तो 15 9 24 टॉपिक, मतलब 24 टॉपिक्स जो है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट है और आपको ये करना चाहिए। तो मेरे CGL में जो मार्क्स थे एक बार 58 थे, एक बार 59 थे। उसमें मेरी गलती ये रही थी कि मैंने काफ़ी अच्छे से प्रिपरेशन नहीं किया था। आप जब भी कोई भी टॉपिक पढ़ो ना, उससे रिलेटेड जितने भी एक्ट्स हैं वो आप पढ़ो, जितने भी अमेंडमेंट्स हैं वो आप पढ़ो। एक्ट्स एंड अमेंडमेंट्स अगर आप मेंशन करते हो उसमें क्या अच्छी चीज़ें उसके द्वारा हो रही है, क्या गलत चीज़ें उसके द्वारा हो रही है, उन चीज़ों के आने से हमारे सोसाइटी में क्या-क्या इम्पैक्ट पड़ा वो लिखो आप। तो इन सब चीज़ों को इस तरह से आप कवर करोगे तो काफ़ी अच्छा स्कोर आप कर सकते हो, 70 प्लस स्कोर भी आप कर सकते हो ऐसे एंड लेटर मिला के। So thank you very much for watching this video. All the very best for your examination. Thank you, thank you very much guys.